Hey guys, welcome to my YouTube channel MBA Pathshala. मेरे YouTube channel MBA Pathshala पर आप सभी लोगों का स्वागत है और स्टार्ट करते हैं आज के बहुत ही अमेजिंग session का, जो कि हमारा time speed distance का session है। ठीक है, तो लास्ट क्लास में हम लोग एक क्वेश्चन डिस्कस कर रहे थे, उसी को कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, ये सेशन इन सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। If you guys are targeting CAT, XAT, IIFT, SNAP, NMAT, CMAT, CET, IPMAT, CLAT, campus placement exam या किसी भी एप्टीट्यूड एग्जाम को अगर आप लोग टारगेट कर रहे हैं तो आप लोगों के लिए ये एग्जाम, ये session बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। ठीक है, this is our official Telegram channel, ये हमारा ऑफिशियल Telegram Channel है MBA Pathshala. सेशंस के सारे अपडेट्स के लिए कब मैं लाइव जाता हूं वहां आप लोग MBA Pathshala Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, चलेगा। सो क्वेश्चन नंबर 29 हम लोग सॉल्व कर रहे थे। ठीक है, तो लास्ट क्लास में जब मैंने आप लोगों को क्वेश्चन नंबर 29 बताया था तो मैंने ये वाला पार्ट कंसीडर नहीं किया था और मैंने बोला था कि आप लोगों का ये होमवर्क है, अगर Distance 16 किलोमीटर है तब हमारा आंसर कितना होगा, आप लोगों को पता भी होगा और बहुत सारे बच्चों ने लास्ट वीडियो के कमेंट सेक्शन में इसका आंसर भी दिया था कि सर इसका आंसर इतना है। ठीक है, तो अच्छा, पिछली बार पिछले क्वेश्चन में जब हम लोग डिस्कस कर रहे थे ना इसको लास्ट वीडियो में, तो डिनोमिनेटर का फाइव मैं उधर ले जाना भूल गया था, तो वो इंटू फाइव भी हो जाएगा, तो कभी कभी कैलकुलेशन मिस्टेक हो जाती है। ठीक है, तो बाकी फॉर्मूला मैंने आप लोग को बता दिया था, वैल्यू तो आप लोग निकाल ही लोगे यार, it's not a big deal. ठीक है, बट मेरे एंड से गलती थी वो, इसलिए मैंने आपको बोल दी ये बात। ठीक है, चलिए देख लेते हैं जरा, यहाँ पे समझने की कोशिश करते हैं इस क्वेश्चन को। अगर हमारे पास Distance हमें यहाँ पर दिया हुआ है, ध्यान से देखना जरा, समझने की कोशिश करना। टू ट्रेन हैं, X and Y, equal lengths है, at the same time from cities M and N. There are two cities, ये सिटी हमारे पास M है और ये हमारे पास सिटी कितना है, कितना है, N है। सिटीज के बीच में the distance between the two cities is 16 kilometre. इन दोनों सिटीज के बीच में कितने किलोमीटर का Distance है, 16 किलोमीटर का Distance है। इन दोनों सिटीज के बीच में 16 किलोमीटर का Distance है। ये बात समझ में आ गई। हमें आगे बोला जा रहा है at speed of 60 kilometre per hour and 84 kilometre per hour respectively. ठीक है, मतलब जो यहां से ट्रेन X है, ये हमारे पास जो ट्रेन X है इसकी Speed कितनी है भैया, 60 किलोमीटर पर आवर है। ठीक है, और उधर जो हमारे पास है ट्रेन कौन सी है, उधर हमारे पास ट्रेन Y है और ट्रेन Y की Speed हमारे पास कितना है, 84 किलोमीटर पर आवर। इसकी Speed कितनी है, 84 kilometre per hour. Train Y की Speed 84 किलोमीटर पर आवर है और ट्रेन X की Speed कितनी है, 60 किलोमीटर पर आवर है। हाँ या ना? यस। हमें आगे बोला जा रहा है it took seven minutes to cross each other. पिछली क्लास में सिर्फ मैंने इतना ही पार्ट लिया था कि उनको सात मिनट लगे एक दूसरे को क्रॉस करने में, बट यहां पर it is also given in the question कि उनके सिटीज के बीच में Distance कितना है, 16 किलोमीटर का Distance है। जस्ट इमेजिन गाइस, थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। ठीक है, जैसे ये दो सिटीज हैं, अब ये ट्रेन इधर से आ रही है, तो जो इसका इंजन है वो ये रहा, इसका इंजन यहां से स्टार्ट हो गया, ठीक है, समझ रहे हैं आप बात को? ठीक है, इसका इंजन यहां से स्टार्ट हो गया और कब तक हम बोलेंगे कि इसने पूरे इस पॉइंट को क्रॉस कर दिया, जब तक इसका जो बैक वाला जो आखिरी वाला डब्बा होता है ना वो इसको क्रॉस नहीं करेगा। तो जब भी, भी कोई ट्रेन किसी प्लेटफॉर्म को, मैंने बताया था आप लोग, किसी प्लेटफॉर्म को किसी टनल को क्रॉस करती है तो उसकी लेंथ के साथ साथ हमें ट्रेन का लेंथ भी कंसीडर करना पड़ता है। ठीक है, तो यहां पर हमें यह देखना पड़ेगा, अपने को यह तो मालूम है कि दोनों सिटीज के बीच में 16 किलोमीटर का Distance है, ये अपने को बिल्कुल क्लियर है। ठीक है, बट अगर आप देख पा रहे हो ध्यान से, मतलब बोला जा रहा है it took seven minutes to cross each other, उनको सात मिनट लगे दूसरे को क्रॉस करने में। तो यहां पर सात मिनट में अपोजिट डायरेक्शन में वो ट्रैवल कर रहे हैं, क्योंकि ये सिटी एम है हमारे पास, सिटी एन है, ये सिटी, ये वाली ट्रेन सिटी एम से सिटी एन की तरफ जा रही है और वो वाली ट्रेन वाई सिटी एन से सिटी एम की तरफ जा रही है। तो अपोजिट डायरेक्शन में वो क्या कर रहे हैं, ट्रैवल कर रहे हैं। और जब वो अपोजिट डायरेक्शन में ट्रैवल करते हैं तो Speed क्या हो जाती है, ऐड हो जाएगी। Speed यहां पर 60 किलोमीटर पर आ रहा है, यहां पर 84 किलोमीटर पर आ रहा है, तो Speed ऐड होके कितनी हो जाएगी जरा बताओ मुझे, 144 किलोमीटर पर आवर। और हमारे पास टाइम कितना है, सेवन मिनट्स है, तो Distance किसके बराबर होगा जरा बताओ, Distance किसके बराबर होगा, Speed इंटू टाइम के। तो टोटल कितना Distance ट्रेवल करेंगे वो सात मिनट में। Speed 144 किलोमीटर पर आ रहा है, 144, टाइम कितना है हमारे पास, सात मिनट्स का टाइम है हमारे पास। सेवन मिनट्स को आवर्स में चेंज कर लो तो सेवन बाय सिक्सटी हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। ट्वेल्व ट्वेल्व सा होता है और ये ट्वेल्व फाइव सा होता है, ये एट्टी फोर बाय फाइव हो जाएगा। देखो जरा एट्टी फोर बाय फाइव कितना होता है, सिक्सटीन पॉइंट एट किलोमीटर होता है। एट्टी फोर बाय फाइव कितना होता है, सिक्सटीन पॉइंट एट किलोमीटर होता है। तो कहने वाली बात यह है कि दोनों ट्रेन सात मिनट में सिक्सटीन पॉइंट एट किलोमीटर का Distance ट्रेवल कर पाएंगी। सिंपल सी बात यही तो है ना, दोनों ट्रेन सेवन मिनट्स में सिक्सटीन पॉइंट एट किलोमीटर का Distance ट्रेवल कर पाएंगी। बट अगर लॉजिकली सोचा जाए सिटीज के बीच में तो सिर्फ सोलह किलोमीटर का Distance है, तो ये पॉइंट एट जो एक्स्ट्रा किलोमीटर आ रहा है ये किस लिए आ रहा है? ये जो पॉइंट एट एक्स्ट्रा किलोमीटर आ रहा है वो किस लिए आ रहा है? वही तो दोनों ट्रेन की लेंथ है पॉइंट एट किलोमीटर। क्योंकि मैंने बताया ना जब वो क्रॉस करते हैं तो खुद की लेंथ भी तो क्रॉस करते हैं ना, ठीक है, पता है ना जब दो ट्रेन एक दूसरे क्रॉस करेंगे तो एक दूसरे की लेंथ भी क्रॉस करेंगी, एक दूसरे की लेंथ भी क्रॉस करेंगी, ये आपको फंडा पता होना चाहिए। तो एक्चुअल में सिटीज के बीच में सोलह किलोमीटर Distance है और वो सात मिनट में sixteen point eight kilometre Distance travel करते हैं, तो कितना एक्स्ट्रा ट्रेवल कर रहे हैं, पॉइंट एट किलोमीटर एक्स्ट्रा ट्रेवल कर रहे हैं। पॉइंट एट किलोमीटर को अगर आप मीटर में कन्वर्ट करोगे तो आपको इसको थाउजेंड से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। दिस विल बिकम्स कितना, एट हंड्रेड मीटर। भैया एट हंड्रेड मीटर दोनों ट्रेन्स का लेंथ है and it is clearly given, दोनों ट्रेन्स का लेंथ क्या है, इक्वल है। तो एट हंड्रेड बाई टू कितना हो जाएगा, एट हंड्रेड बाई टू कितना हो जाएगा, फोर हंड्रेड मीटर हो जाएगा क्या? Four hundred metre the length of each train, the length of each train is four hundred metre, the length of each train is four hundred metre. हाँ या ना, देख लो जरा, सात मिनट में वो दोनों ट्रेन मिलके चलेंगे कितना? 16.8 kilometre. But the distance between these two cities is 16 kilometre. तो what is this 0.8 kilometre? This is the sum of the length of दोनों ट्रेन, ठीक है, दोनों ट्रेन के लेंथ का सम है वो, और दोनों का लेंथ इक्वल है। तो 0.8 किलोमीटर इज 800 मीटर, 800 को 2 से डिवाइड कर दो तो 400 मीटर, दोनों एक ट्रेन का लेंथ 400 मीटर, दूसरी ट्रेन का लेंथ भी 400 metre. So this was our 29th question of time speed distance. Let's move ahead guys, आगे बढ़ते हैं, ठीक है, चलिए। So this was the actual question, this was the actual question, ठीक है, ये था एक्चुअल क्वेश्चन जो हमें सॉल्व करना था। Now try to solve this amazing question guys, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। इस तरह के क्वेश्चंस आप लोग एग्जाम में एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। देखिए जरा पढ़ने की कोशिश करते हैं इस क्वेश्चन को। Two trains of length 360 metre and 300 metre, 360 metre 300 metre take 22 seconds to cross each other when they travel in opposite direction, ठीक है, जब वो अपोजिट डायरेक्शन में ट्रैवल करते हैं स्पीड ऐड हो जाती है तो 22 सेकंड्स लगते हैं। And the faster train which is of length 360 metre takes 1 minute and 6 seconds to overtake the slower train when they travels in the same direction. The train simultaneously enter a tunnel of length 600 meter from opposite ends on parallel tracks. After how much time will the tunnel be free? कितने टाइम बाद टनल फ्री हो जाएगी? टनल फ्री होने का मतलब क्या है? जब दोनों ट्रेन टनल से बाहर निकल जाएंगी। जब दोनों ट्रेन टनल से बाहर निकल जाएंगी तो इट मींस क्या हो गई? टनल फ्री हो गई। बिल्कुल लॉजिकल पॉइंट है, ठीक है। तो देख लेते हैं जरा, अपोजिट डायरेक्शन में जब वो दोनों की दोनों ट्रेन ट्रेवल करती हैं, जब दोनों की दोनों ट्रेन अपोजिट डायरेक्शन में ट्रेवल करती हैं तो उनको 22 सेकंड्स लगते हैं। उनको कितना टाइम लगता है? 22 सेकंड्स लगते हैं एक दूसरे को क्रॉस करने में। तो यहां पर देखो जरा, टाइम बराबर किसका होता है? Distance upon speed, universal formula है, सभी को मालूम हुआ। तो दोनों ट्रेन का लेंथ कितना है? अपोजिट डायरेक्शन में ट्रेवल कर रहे हैं, स्पीड ऐड हो जाएगी और दोनों ट्रेन का लेंथ ऐड हो जाएगा। This one is the faster train as it is given in the question, the faster train which is of length 360 meter, ठीक है। तो भैया टाइम कितना लगा? 22 सेकंड, डिस्टेंस कितना हो जाएगा? 360 plus 300 upon speed of faster train plus speed of slower train. यह आ जाएगा हमारे पास 660, यहां से आ जाएगा speed of faster train, speed of slower train, ये हो जाएगा हमारे पास 660 बाय 22 विच इज 30 आ जाएगा। सीधा सीधा 30 लिख देता हूं ना, सॉल्व करके 30 आएगा, 30 मीटर पर सेकंड में आएगा सब कुछ, ठीक है। Speed of faster train plus speed of slower train कितना आ गया हमारे पास? 30 मीटर पर सेकंड आ गया, आया ना। चलो Is it clear to everyone when they travels in opposite direction? ठीक है। For the faster train which is of length 360 meter takes 1 minute 6 seconds to overtake the slower train. ये स्लोअर ट्रेन चल रही है, फास्टर ट्रेन पीछे से आती है, इसको ओवरटेक करने में, ये भी चल रही है, इसको ओवरटेक करने में कितना टाइम लगता है उसको? 1 मिनट 6 सेकंड्स। 1 मिनट में कितना सेकंड्स होता है? 60 सेकंड्स प्लस 6 सेकंड्स और 60 प्लस 6 कितना हो जाएगा? 66 सेकंड्स लगते हैं। ठीक है, तो 66 सेकंड्स लगते हैं जब वो फास्टर ट्रेन स्लो ट्रेन को पीछे से ओवरटेक करती है। तो ओवरटेक कर रही है खुद भी और उसका लेंथ भी कवर कर रही है, तो दोनों का लेंथ ऐड होगा, दोनों के लेंथ का समीशन आप लोगों को पता ही है यहां से कितना आता है। टाइम कितना लगता है उसको? 66 सेकंड्स लगता है। 66 Distance कितना हो जाएगा? 360 plus 300 upon speed of faster train minus speed of slower train. इसको सॉल्व कर लेंगे यहां से, तो speed of faster minus speed of slower कितना आएगा? 10 आएगा क्या? देख लो जरा, speed of faster minus speed of slower कितना आएगा? 10 आएगा क्या? हाँ या ना? देखो जरा, यहां तक की स्टोरी आप लोगों को क्लियर है? चलो आगे हमें क्या बोला जा रहा है, यहां तक की स्टोरी सभी को क्लियर होगी, मैंने अब तक कुछ नहीं किया। मतलब इन दोनों रिलेशन से ना आप ये निकाल सकते हो कि फास्टर ट्रेन की Speed कितनी होगी, स्लोअर की कितनी होगी। इन दोनों को ऐड कर दो, speed of faster speed of faster, speed of slower से कट गया, 30 और 1 10 40, तो twice of speed of faster कितना आ रहा है? 40 आ रहा है। तो Speed ऑफ फास्टर ट्रेन कितना आ गया? 20 मीटर पर सेकंड, और Speed ऑफ स्लो ट्रेन कितना आ जाएगा? 10 मीटर पर सेकंड। तो मुझे लगता है ये तो आपको बिल्कुल क्लियर हो जाना चाहिए। फास्टर ट्रेन का Speed 20 मीटर पर सेकंड है, स्लोअर ट्रेन का Speed 10 मीटर पर सेकंड है। अब एक 600 मीटर की टनल है, ये वो टनल है 600 मीटर की, ठीक है, हाँ ये 600 मीटर की टनल है, ठीक है। The train simultaneously enter a tunnel of length 600 meter from opposite ends on parallel track. From opposite ends on parallel track, after how much time will the tunnel be free? तो टनल कितने दिन बाद फ्री हो जाएगी? अपोजिट एंड से ये दोनों ट्रेन उसमें एंटर कर रही हैं। तो मुझे एक सिंपल सा पॉइंट बताओ, टनल है, टनल की तो एक लंबाई होती है, उसको हमें कंसिडर करना पड़ेगा। फास्टर ट्रेन मान लो इधर से एंटर होती है, ये जो ट्रेन है इसका लेंथ कितना है? 360 मीटर है। 360 मीटर खुद का लेंथ, 600 मीटर वो, तो टोटल Distance कितना ट्रैवल करना पड़ेगा इसको? 960 मीटर। और कितनी Speed से करना पड़ेगा? Speed ऑफ फास्टर ट्रेन कितना है? 20, तो 960 बाय 20 कितना आ जाएगा? 48 सेकेंड्स। तो 48 सेकेंड्स में फास्टर ट्रेन इसमें एंटर होके बाहर भी निकल जाएगी 48 सेकेंड्स में। वहीं अगर हम स्लोअर ट्रेन की बात करते हैं तो स्लोअर ट्रेन इस वाले एंड से आ रही है, उसका लेंथ कितना है? 300 मीटर है, 300 ये हुआ, 600 ये 900 मीटर का लेंथ पूरा टोटल Distance कवर करना है। उसका Speed कितना है? 10 मीटर पर सेकंड है, तो उसको कितना सेकंड्स लगेगा? 90 सेकंड्स लगेगा। तो स्लोअर ट्रेन को कितना टाइम लगेगा? 90 सेकंड्स।
उसको पूरा क्रॉस करने में। तो भैया after how much time will the tunnel be free? तो टनल तो 90 सेकंड्स बाद ही फ्री होगी ना, क्योंकि स्टार्टिंग के 48 सेकंड्स में तो वहां पर ट्रेन, हमारे पास फास्टर ट्रेन भी थी, बट वो तो 48 सेकंड्स में ही बाहर निकल गई। तो स्लोअर ट्रेन को टोटल 90 सेकंड्स लगा, क्योंकि एक साथ वो टनल में एंटर होती है। इसको ट्रेन में, इसको एंटर होने में और बाहर निकलने में पूरा 48 सेकंड्स लगता है, उसको एंटर होने में पूरा बाहर निकलने में 90 सेकंड्स लगता है। तो tunnel will be free after 90 seconds, ठीक है। ये पूछा जा रहा है after how much time will the tunnel be free, तो the answer to this question is 90 seconds. हाँ, इसका आंसर कितना होगा? 90 सेकंड्स होगा। बोलो जरा, यहां तक की स्टोरी आप लोगों को क्लियर हो गई क्या? जरा मुझे बताओ, यहां तक की स्टोरी आप लोगों को क्लियर हो गई होगी। और बहुत ही अमेजिंग क्वेश्चन था ये भी जो हम लोगों ने सॉल्व किया, ठीक है। इससे नेक्स्ट क्वेश्चन और भी एक अमेजिंग क्वेश्चन है गाइस, ये एक्सीडेंट वाला क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में देखा जाता है, ठीक है, बहुत बार मॉक टेस्ट में देखा जाएगा। इसको करने का सबसे सस्ता और टिकाऊ तरीका क्या है वो मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। एक बार क्वेश्चन को रीड करते हैं और फिर सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। After travelling 50 kilometre a train meets with an accident and travels at 3/4 of the usual speed and reach 45 minutes late. 50 kilometre distance travel करने के बाद ट्रेन का एक्सीडेंट हो जाता है। 50 किलोमीटर ट्रेवल किया, ट्रेन का एक्सीडेंट हो गया। ट्रेन का एक्सीडेंट होने के बाद उसका स्पीड कितना हो जाता है? 3/4 ऑफ द यूजुअल स्पीड. उसका स्पीड कितना हो जाता है? 3/4 हो जाता है। और जब स्पीड कम हो जाता है तो अपने डेस्टिनेशन पर 45 मिनट्स लेट पहुंचती है, ठीक है। Had the accident happened 10 kilometre further, अगर एक्सीडेंट और 10 किलोमीटर आगे होता, ही वुड हैव द, क्या बोला जाए, 10 kilometre further would have reached 35 minutes late. अगर एक्सीडेंट और 10 किलोमीटर आगे होता तो वो 35 मिनट लेट पहुंचती। Find the usual speed, हमें यूजुअल स्पीड बताना कितना होगा। देखो जरा ध्यान से समझने की कोशिश करो। ये हमारे पास वो 50 किलोमीटर का डिस्टेंस है, स्टार्टिंग डिस्टेंस वो 50 किलोमीटर। तो ट्रेन की जो इनिशियल स्पीड थी मान लो वो यूजुअल स्पीड उसकी एस मान लेते हैं, ठीक है। अब यहां पर एक्सीडेंट हुआ, पहले वाले केस में एक्सीडेंट यहां पर हुआ। एक्सीडेंट होने के बाद उसने रिमेनिंग डिस्टेंस कितने स्पीड से ट्रेवल किया? 3/4 स्पीड से। तो यानी कि यहां से लेके यहां तक का तो एस स्पीड से ट्रेवल किया। इसके बाद उसने कौन से स्पीड से ट्रेवल किया? 3/4 ऑफ एस से। यहां से लेके यहां तक का डिस्टेंस उसने 3/4 ऑफ एस से ट्रेवल किया। यह बात आपको समझ में आ गई। और वो अपने डेस्टिनेशन पर जो कि यहां पर है वो 45 मिनट्स लेट पहुंची, यानी कि प्लस 45 मिनट्स यहां पर आ जाएगा। हाँ है ना? बताओ जरा, कितना टाइम लगा उसको? प्लस 45 मिनट्स लगे। Is it clear? अब मुझे बताओ, बोला जा रहा है had the accident happened 10 kilometre further on it, यदि एक्सीडेंट हमारा और 10 किलोमीटर आगे होता, ठीक है, तो यहां से देखो जरा, ये तो 50 किलोमीटर है ही, पहले हमारा एक्सीडेंट यहीं पर हुआ था, अब हमारा एक्सीडेंट यहां से अगर और 10 किलोमीटर आगे होता, यानी कि ये वाला लेंथ हमारे पास कितना है, 10 किलोमीटर, ठीक है। हाँ, तो अगर एक्सीडेंट यहां पर हो रहा है हमारे पास, सेकंड केस में हमारा एक्सीडेंट यहां पर हुआ, तो एक्सीडेंट के बाद उस ट्रेन का स्पीड कितना हो जाता है, 3/4, और ये उसका डेस्टिनेशन है, ठीक है। तो सेकंड केस में ध्यान से देखना, मैं बड़े ध्यान से लिख रहा हूं, सेकंड केस में उसने ये पूरा का पूरा जो स्पीड, ये पूरा का पूरा Distance है, ये तो एस स्पीड से ट्रेवल किया, और ये आगे का Distance 3/4 ऑफ स्पीड से ट्रेवल किया, हाँ या ना। और यहां पर वो कितना लेट हो गया, यहां पर वो कितना लेट हो गया, 35 मिनट्स लेट हो गया, बोले तो हाँ या ना। क्या ये बात आप लोगों को क्लियरली समझ में आ गई क्या? So basically these are the two cases, this is our first case and this is our second case. ये हमारे दो केसेस हैं यहां पर। पहले वाले केस में वो 45 मिनट्स लेट होता है, सेकंड वाले केस में 35 मिनट्स लेट होता है। हमें यूजुअल स्पीड बताना है ट्रेन का कितना होगा, यानी कि एस का वैल्यू अपने को बताना है। तो this is not a big problem for us, ठीक है, हमारे लिए कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। दोनों केसेस को अगर मैं कंपेयर करता हूं, ध्यान से देखना, ऊपर वाले केस में यहां से लेके यहां तक का जो Distance है, ये वाला जो Distance है, उसने एस स्पीड से ट्रेवल किया। नीचे वाले केस में भी उसने यहां से लेके यहां तक का Distance तो एस स्पीड से ही ट्रेवल किया है। ऊपर वाले केस में यहां से लेके यहां तक का Distance उसने 3/4 ऑफ स्पीड से ट्रेवल किया है, 3/4 ऑफ एस से यहां से लेके यहां तक ट्रेवल किया था। और नीचे वाले केस में भी यहां से लेके यहां तक का Distance 3/4 ऑफ एस स्पीड से ट्रेवल किया है। ध्यान से देखा जाए तो ऊपर वाले केस में, ऊपर वाले केस में यही वो लेंथ है जो उसने 3/4 ऑफ एस स्पीड से ट्रेवल किया था, और नीचे वाले केस में उसने ये वाला Distance एस स्पीड से ट्रेवल किया है, क्योंकि नीचे वाले केस में एक्सीडेंट यहां पर हुआ था, तो एक्सीडेंट से पहले तो उसकी पूरी यूजुअल स्पीड ही होती है जिसको हम लोग एस बोल रहे हैं। एक्सीडेंट के बाद उसकी स्पीड 3/4 ऑफ एस हो जाती है, तो यहां पर एक्सीडेंट हुआ तो उसके बाद उसकी स्पीड 3/4 ऑफ एस हो गई। पहले वाले केस में एक्सीडेंट यहां पर हुआ था तो उसकी स्पीड यहां से ही 3/4 ऑफ एस हो गई थी। तो ये दोनों केसेस में डिफरेंस कौन सी चीज क्रिएट कर रही है, ये 10 किलोमीटर का ट्रैक, ये वो 10 किलोमीटर का ट्रैक है, ये वो 10 किलोमीटर का ट्रैक है जिसको पहले उसने 3/4 ऑफ स्पीड से ट्रेवल किया था, अब वो यूजुअल स्पीड से ट्रेवल कर रहा है, और इसकी वजह से उसके 10 मिनट बच जा रहे हैं। पहले वो 45 मिनट्स लेट होता था, अब सिर्फ 35 मिनट्स लेट हो रहा है, तो कितना टाइम बच रहा है उसका, 10 मिनट का टाइम बच रहा है।
दस मिनट का टाइम बच रहा है। टाइम कम कब लगता है? जब स्पीड बढ़ जाती है। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, स्पीड बढ़ेगी तो टाइम कम लगेगा। और ऐसा हुआ है यहां पर, पहले हमारे वो ये वाली लेंथ को थ्री फोर्थ ऑफ एस से ट्रेवल कर रहा था, अब वो उसको एस से ट्रेवल कर रहा है, तो स्पीड थ्री फोर्थ से थ्री फोर्थ ऑफ एस से एस हो गई, तो स्पीड इंक्रीज हुई, तो डेफिनेटली टाइम क्या लगेगा, कम लगेगा। ठीक है, तो बस यहीं से हम लोग अपना कॉन्सेप्ट लगाएंगे। अब Distance constant वाला कॉन्सेप्ट, Distance constant है ना बच्चे, ये वाला Distance constant है ना। जब Distance constant होता है तो स्पीड के रेशो का जस्ट उल्टा कर दो तो टाइम का रेशो आ जाता है। ठीक है, तो देखो जरा ध्यान से, ये Distance constant है, स्पीड का ratio, this is our old वाला केस और इसको हम लेते हैं न्यू वाला केस। तो स्पीड न्यू अपॉन ओल्ड हमेशा निकालता हूं मैं। न्यू स्पीड कितनी है मेरे पास, एस है, और पुरानी स्पीड कितनी है, थ्री फोर्थ ऑफ एस है। एस से एस कटा तो ये कितना आएगा, फोर बाय थ्री आएगा। तो स्पीड का रेशो कितना आ गया, फोर बाय थ्री। तो टाइम का रेशो कितना आ जाएगा, new by old, three by four. हाँ या ना? स्पीड का रेशो यदि फोर बाय थ्री है तो टाइम का रेशो कितना आ गया, थ्री बाय फोर। आप देखो पहले टाइम कितना था फोर, अब टाइम कितना है थ्री, तो टाइम कितना कम हुआ, एक से कम हुआ, बट एक्चुअल में टाइम किस, कितने से कम हुआ, दस मिनट से। तो रेशो का एक का वैल्यू दस मिनट आ रहा है, रेशो के एक का वैल्यू कितना आ रहा है, दस मिनट आने लग रहा है क्या? रेशो के एक का वैल्यू कितना आने लग रहा है, दस मिनट आने लग रहा है, हाँ या ना? रेशो के एक का वैल्यू यदि दस मिनट है, रेशो के टाइम का एक का वैल्यू यदि दस मिनट है, तो उसका ओल्ड टाइम, ओल्ड टाइम में स्पीड कितना था, थ्री फोर्थ था, तो नया टाइम निकालते हैं ना, उसका नया टाइम कितना होगा, थ्री, उसका नया टाइम कितना होगा, थ्री। वन का वैल्यू टेन है तो थ्री का वैल्यू कितना होगा, थर्टी मिनट्स होगा। थ्री का वैल्यू कितना होगा, थर्टी मिनट्स होगा, हाँ या ना? यानी कि जो उसका नया टाइम है वो थर्टी मिनट्स है। थर्टी मिनट्स लगते हैं उसको यहां से यहां तक ट्रेवल करने में, क्योंकि ये वाला केस हमारा नए वाला केस है। ये लेंथ कितना है, टेन किलोमीटर, तो भैया टाइम पता है थर्टी मिनट्स, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, वन बाय टू आर बोलते हैं। Distance पता है तो स्पीड निकालना is not a big deal. और यहीं पर हमारी स्पीड कितनी थी, एस थी, यहां से लेकर यहां तक हमारी स्पीड एस है ना, तो स्पीड कितनी निकलेगी, Distance अपॉन टाइम, ये ऊपर भागेगा तो आ जाएगा twenty kilometre, twenty kilometre is the speed. तो उसकी जो यूजुअल स्पीड है वो कितनी है, ट्वेंटी किलोमीटर। एक्सीडेंट के बाद कभी कभी क्वेश्चन में हो सकता है पूछ ले कि उसकी एक्सीडेंट के बाद स्पीड कितना हो जाती है, तो three fourth of twenty which is fifty. हमसे ये भी पूछ सकता है कि बताओ ये टोटल Distance कितना है भाई, हमसे ये पूछ सकता है बताओ ये टोटल Distance कितना है। थोड़ा सा अब यहां पर ओरली निकाल सकते हो, जैसे ही इस पॉइंट से दस किलोमीटर आगे एक्सीडेंट हुआ तो दस मिनट बच गई, और 10 किलोमीटर आगे होता तो 25 मिनट हो जाते, और 10 किलोमीटर आगे होता तो 25 मिनट, और 10 किलोमीटर आगे हो जाता तो 15 मिनट, और 10 किलोमीटर आगे होता तो 5 मिनट लेट होता, और फिर हमारे पास 5 किलोमीटर आगे करते, ठीक है, तो वो लेट ही ना होता, मतलब उसका एक्सीडेंट उसके डेस्टिनेशन पे ही पहुंच के होता। तो 50 और 10 60 70 80 90 95, ये टोटल Distance 95 किलोमीटर का है। ये टोटल Distance 95 किलोमीटर का है। मैं दोबारा बता देता हूं, ये चीज बच्चों को डाइजेस्ट नहीं होती, ठीक है, तो इसलिए दोबारा बता देता हूं एक बार, ध्यान से देखो। यहां से जब एक्सीडेंट इस पॉइंट से 10 किलोमीटर आगे हुआ तो गाड़ी 10 मिनट पहले पहुंचने लगी, यानी कि 35 मिनट्स लेट हो रही है। और अगर 10 किलोमीटर आगे होता तो गाड़ी 25 मिनट लेट होती, और 10 किलोमीटर आगे होता तो गाड़ी 15 मिनट लेट होती, और 10 किलोमीटर आगे होता तो गाड़ी 5 मिनट लेट होती। ठीक है, 10 किलोमीटर की वजह से 10 मिनट बच गए, तो आगे और 5 किलोमीटर जाओगे तो गाड़ी का एक्सीडेंट वहीं होना चाहिए जहां उसका डेस्टिनेशन है। तो यहां से 50 प्लस 10 60 70 80 90 और 5, लास्ट वाला 5 है क्योंकि 5 मिनट बची थी ना, तो 95 kilometre is the total distance. कभी कभी पूछ लेता है तो मैंने इसलिए बता दिया आप लोगों को, ठीक है, बहुत इजी है निकालना, ठीक है। तो हम लोगों ने Speed भी निकाल लिया, Distance भी निकाल लिया, बाकी टाइम वाइम तो अपन लोगों को पता ही है यहाँ पर। So this was also amazing question, ये भी बहुत बड़ा ही अमेजिंग क्वेश्चन है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि हमेशा ट्रेन ही आए, कभी बुलेट भी आ जाती है, कभी स्कूटर भी आ जाता है, कुछ भी आ सकता है, कभी बस भी आ जाती है। इसको हम लोग एक स्पेसिफिक टाइप बोलते हैं, एक्सीडेंट वाला टाइप क्वेश्चंस का। तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। आई होप आप लोगों को समझ में तो आया होगा, ठीक है। लास्ट में हम लोगों ने पहले एक सिचुएशन को कंपेयर किया एंड देन हम लोगों ने कौन सा कॉन्सेप्ट लगाया यहाँ पर, Distance constant approach. जब Distance constant होता है तो Speed के रेशियो का जस्ट उल्टा कर दो तो हमारे पास टाइम का रेशियो आ जाता है। Speed के रेशियो का जस्ट उल्टा कर दिया तो टाइम का रेशियो आ गया, ठीक है। आई होप आपको समझ में आया होगा, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास में हम एक बहुत ही अमेजिंग कॉन्सेप्ट सीखेंगे क्वेश्चंस का, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में हम लोग एक ही, अच्छा नेक्स्ट क्लास तो छोड़ो, पहले ये तो क्वेश्चन कर लो, मैं ये वाला क्वेश्चन भूल ही गया था कि मैंने ऐड किया है। ये वाला क्वेश्चन बड़ा प्यारा है यार, इसको भी देखो जरा एक बार, ठीक है। A flight which leaves city P uh, at 3 a.m. reach city Q at 4 p.m. on the same day. Another flight which leaves Q at 7 p.m. reach city P at 3 p.m. on the next day. If both flights travel non-stop at 70, 700 km per hour and all the times mentioned are local times, find the distance between P and Q. Local times वाला क्वेश्चन है, ठीक है। कैसे होता है मैं आपको बता देता हूँ। हो सकता है जैसे अभी हम जिस सिटी में है वहां पर शाम के 4 बजे हुए हैं, ठीक है, कोई दूसरी सिटी है यहां से बहुत दूर है वो दूसरी सिटी, उस सिटी में जो टाइम हो रखा है मान लो अभी 5:30 बजे हुए हैं उस सिटी में, तो वो सिटी, वो जो सिटी है हमारे से 1.5 घंटा एडवांस है, आगे है, ठीक है, समझ में आ रही है बात। तो अगर कोई बंदा मान लो सिटी ए में, अभी सिटी ए में चार बजे हुए हैं शाम के और सिटी बी में बजे हुए हैं फाइव थर्टी पी एम पर, तो जब वो सिटी ए से ट्रेवल कर रहा था, जा रहा था फ्लाइट से, तो उसने देखा भाई एयरपोर्ट पर जो घड़ी टक रखी थी उसमें कितना, मतलब डेढ़ घंटा आगे है वो वाली सिटी, ठीक है। तो ये जब ट्रैवल कर रहा था उसने देखा भैया छह बजे हुए हैं, एयरपोर्ट पर जो घड़ी लगी रहती है, और जैसे ही वो वहां पर सिटी बी के एयरपोर्ट पर उतरता है तो उसने देखा भैया यहां पर टाइम कितना हो रखा था, यहां पर टाइम हो रखा था नाइन थर्टी पी एम, ठीक है। तो उसको क्या लग रहा है, उसको क्या लग रहा है कि उसका ट्रैवलिंग टाइम सिक्स टू नाइन थर्टी, उसको लगेगा भाई मेरा ट्रैवलिंग टाइम कितना है थ्री आवर थ्री थर्टी मिनट्स, मतलब तीन घंटे तीस मिनट। हाँ, बट क्या एक्चुअल में उसका ट्रैवलिंग टाइम है? बट क्या एक्चुअल में उसका ट्रैवलिंग टाइम है? नहीं, ये उसका ट्रैवलिंग टाइम नहीं है, क्योंकि जब यहां पर छह बजते हैं ना तो सिटी बी जा रहा है ना वो, तो सिटी बी में सेवन थर्टी टाइम होता है, सेवन थर्टी हो रखे थे जब यहां पर छह थे, तो एक्चुअल में जो उसका ट्रैवलिंग टाइम है वो सिर्फ दो घंटे का है। तो जब भी लोकल टाइम वाला क्वेश्चन आता है तो थोड़ा ध्यान से करना होता है। लोकल टाइम वाला क्वेश्चन को ध्यान से करने का, शॉर्टकट करने का हमारे पास अप्रोच भी है। तो जैसे कि इस क्वेश्चन में बोला गया है, ठीक है, सिटी पी और सिटी क्यू। सिटी पी से कितने बजे निकलता है वो? तीन बजे, और यहां पर कब पहुंचता है? फोर पीएम पर। From three AM to four PM, from three AM to four PM कितना टाइम लग गया उसको? ट्वेंटी वन आवर्स लग गए। कितना टाइम लग गया उसको? ट्वेंटी वन आवर्स लग गए। ट्वेंटी वन ही तो होगा ना, three AM to three PM, yes, sorry thirteen hours हो गए ना, थर्टीन आवर्स, थर्टीन आवर्स हो गए है ना, ठीक है। हाँ, फिर आगे क्या बोला जा रहा है हम लोगों को, another flight which leave city Q, city Q seven PM and reach city P at three PM. Seven PM पर यहां से निकलती है और थ्री पीएम पर यहां पर पहुंच जाती है दूसरी फ्लाइट। तो सेवन पीएम टू थ्री पीएम कितना टाइम होता है जरा बताओ। सेवन पीएम टू अगला सेवन पीएम ट्वेंटी फोर आवर्स होते हैं, उससे चार घंटे पहले है ये, तो कितना हो जाएगा, दिस विल बी कितना आ जाएगा हमारे पास, ये ट्वेंटी आवर्स आ रहा है हमारे पास ये, है ना। बोलो जरा, इतना ही आ रहा है क्या? यहां तक की स्टोरी आप लोगों को क्लियर है क्या? चलो थ्री पीएम टू भाई सात, शाम को सात बजे निकलती है, अगले दिन शाम को तीन बजे पहुंच रही है, तो बीस घंटे का टाइम हो गया ना, ठीक है। तो टोटल दोनों का, अब देखो यार एक्चुअल में जब फ्लाइट्स की स्पीड भी सेम है और कहीं पर वो बीच में रुकी भी नहीं है, तो दोनों का टाइम तो सेम होना चाहिए ना एक्चुअल में, बट दोनों का टाइम अलग अलग आ रहा है। यहां से जो फ्लाइट चलती है वो तेरह घंटे पहुंच जाती है, यहां से जो फ्लाइट चलती है वो बीस घंटे पहुंच जाती है। ये तो पॉसिबल हो ही नहीं सकता।
टाइम्स में फर्क क्यों आ रहा है? क्योंकि वो टाइम ना उनका लोकल टाइम में मेंशन किया जा रहा है। मैंने बताया था ना आपको भी लोकल टाइम वाला कॉन्सेप्ट, लोकल टाइम की वजह से फर्क आ जाता है, ठीक है। तो ये जो डिफरेंस आ रहा है ना टाइम में, लोकल टाइम की वजह से आ रहा है, ठीक है, क्योंकि यहां से तेरह घंटे लगे, इट मींस ये वाली सिटी ना हमारे से एडवांस है, हमारे से एडवांस है। अगर यहां पर जब थ्री एम होता है ना, वो डेफिनेटली बहुत कुछ घंटे आगे होगी वो, हमें उससे फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है, हमारा आंसर उस पर डिपेंड करता ही नहीं है। हमें अगर निकालना है ना कि एक्चुअल में उसका ट्रैवलिंग टाइम कितना है, एक्चुअल ट्रैवलिंग टाइम, तो हमें इन दोनों का एवरेज लेना पड़ेगा। तो 20 plus thirteen by two which is thirty three by two, और कितना होता है 16.5 आवर्स। ये एवरेज टाइम है, 16.5 आवर्स इज द एक्चुअल टाइम। ये एक्चुअल टाइम मतलब इस फ्लाइट को यहां से यहां पहुंचने में साढ़े सोलह घंटे लगते हैं अगर वो सिटी पी का ही टाइम के अकॉर्डिंग चले, और अगर वो सिटी क्यू के टाइम के अकॉर्डिंग चले तो सात बजे अगर वो यहां से निकली है ना तो साढ़े सोलह घंटे बाद वो यहां पर हो जाएगी, क्योंकि लोकल टाइम से फर्क आ रहा है तो इसलिए यहां पर डिफरेंस आया। देखो ना साढ़े सोलह घंटे लगते हैं तो तेरह घंटे लगे, ये साढ़े तीन घंटे कम आ रहा है, ये साढ़े तीन घंटे एक्स्ट्रा आ रहा है। लॉजिक भी समझो, 16.5 उनका एक्चुअल टाइम है। तो उसने पूछा क्या distance between city P and Q, distance तो यार स्पीड इंटू टाइम होता है, स्पीड 700 किलोमीटर है, टाइम हमारे पास 16.5 है, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लेना, ठीक है, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लेना, हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। और निकाल ही लेते हैं, ठीक है, वरना तुम ऑप्शंस में बताने में तो एक्सपर्ट हो चुके हो अब तक, ठीक है। चलिए जी, ग्यारह पांच सौ पचास which is in option A, which is in option A, ठीक है। चलिए आई होप यहां तक की बात आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। So this was 32 question, this one also amazing question. बच्चे कभी कभी कंफ्यूज हो जाते हैं, सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। दोनों का जो टाइम डिफरेंस, दोनों का जो टाइम लिया 3 AM to 4 PM 13 hours होते हैं, 7 PM to 3 PM 20 hours होते हैं, दोनों को ऐड करा, डिवाइड बाय 2 करा, 16.5 आवर्स इनका क्या आ गया, टाइम आ गया, ठीक है। एक्चुअल टाइम डिस्टेंस निकालने के लिए स्पीड का मल्टीप्लाई टाइम से करना होता है, हम लोगों ने कर दिया। So our answer is option A. I hope ये 32 के 32 क्वेश्चंस आप लोगों को समझ में आए होंगे। अब हम लोग नेक्स्ट क्लास में एक अमेजिंग कॉन्सेप्ट डिस्कस करेंगे, ठीक है, जिसमें एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं, लोग उसको सॉल्व करने में बड़ा टाइम लगाते हैं, बट हम बहुत ही कम टाइम में उसके क्वेश्चन सॉल्व कर देते हैं, ठीक है। तो see you in next session guys, do share these sessions and also subscribe my YouTube channel MBA Pathshala. इस सेशंस को शेयर करो, बच्चों को बताओ कि यार MBA pathshala पर सारा content basic to advance with previous year questions upload किया गया है, ठीक है, और इसको मैक्सिमम शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है। चलिए, see you in next session, bye guys.